Hello friend, welcome back to our YouTube channel. आज की हमारी रेसिपी में आपका स्वागत है। मैंने पिछली रेसिपी में आम की कुल्फ़ी बनाई थी, उसी तरह हम आम की आइसक्रीम बनाएंगे। ये भी बहुत यम्मी टेस्टी और फ्लफी आइसक्रीम बन के रेडी होगी। जैसे आप मार्केट में लाते हैं वैसे ही आपको मार्केट में कोई भी पैसे वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप घर पर भी बना सकते हैं। और गर्मी में तो आम वैसे भी आते ही हैं।
यदि आप
चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, और जो पहले सब्सक्राइबर वाले हैं वो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और जो नए सब्सक्राइबर हैं वो भी लाइक और कमेंट ज़रूर करें। वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, पूरी वीडियो ज़रूर देखना। मैंने इससे पहले भी ये बहुत सारी आइसक्रीम की वीडियो डाल रखी है, तो चैनल पे जाके आप विजिट कर सकते हैं और इन वीडियो को वॉच कर सकते हैं। और चलिए इस रेसिपी को बनाना हम स्टार्ट कर लेते हैं। मैंने यहाँ दो आम लिए हैं और इनको अच्छे से वॉश करके पानी में डुबो लिया है, ठंडे पानी में, और इनको पानी से मैंने बाहर निकाल लिया है, अच्छे से वॉश कर लिया है और एक प्लेट में रख लिया है। अब हम लेंगे दूसरी प्लेट। दूसरी प्लेट में हम इसके ऊपर के जो छिलके होते हैं वो डाल लेंगे और इसके अंदर का जो पल्स होता है वो निकाल लेंगे। एक नाइफ़ की हेल्प से जो ऊपर का छिलका होता है, काफ़ी लोग इसको पापड़ भी बोल सकते हैं, ऊपर का बोल सकते हैं क्या, कहीं कहीं पर बोला जाता है ऊपर का पापड़, और हमारे यहाँ छिलका बोला जाता है। ऊपर का जो छिलका होता है वो निकाल लेंगे और इसका पल्स निकाल लेंगे। पल्स मैंने एक अलग प्लेट में निकाल लिया है। बहुत ही आप बारीक से भी काट सकते हो और मोटे भी टुकड़े करना चाहें तो वो भी कर सकते हो, जैसा आपको ठीक लगे वैसे कर लेना। इसको मैंने छोटे टुकड़ों में कर लिया है बहुत ही बारीकी से, ताकि हम जब मिक्सर में ग्राइंड करें तो बहुत अच्छे से ग्राइंड हो जाए और बहुत ही बारीक से अच्छा सा पेस्ट बन के रेडी हो जाए।
अब मैं लूँगी एक ग्राइंडिंग जार।
और उसमें ये सारे टुकड़े हम इसमें डाल लेंगे पल्स को, और इसको अच्छे से पेस्ट कर बनाने के लिए मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। मैंने सारे जो आम के टुकड़े थे इस ग्राइंडिंग जार में डाल लिए हैं और इसको पीस लेंगे बंद करके। इसके बाद हम चीनी डाल लेंगे। इसमें चीनी या मैंने डेढ़ डेढ़ सौ एम एल ली है। चीनी अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम ज़्यादा, आपको कम मीठा पसंद है तो कम भी डाल सकते हैं। अब लेंगे हम एक बाउल, और बाउल में मैंने यह ढाई सौ एम एल दूध लिया है। फुल फैट क्रीम दूध है, आप कोई भी दूध ले सकते हो घर पर जो भी अवेलेबल हो। अब एक कटोरी लेंगे और उसमें कॉर्नफ्लावर डाल लेंगे। कॉर्नफ्लावर यहाँ मैंने लिया है पच्चीस एम एल, और इसमें हम रूम टेम्परेचर वाला दूध डाल के बारीक सा पेस्ट कर लेंगे। रूम टेम्परेचर वाला दूध इसलिए लिया है ताकि इसमें लम्स ना पड़े। यदि आप गर्म या बहुत ज़्यादा ठंडा दूध लेंगे तो इसमें लम्स पड़ सकते हैं और ये अच्छा पेस्ट नहीं बनेगा। और स्पैचुला की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये अच्छे से मिक्स हो गया है और दूध में तब तक एक उबाल आ चुका है। दूध गर्म होने के बाद ये जो पेस्ट हमने रेडी किया है इसमें मिक्स कर लेंगे। इसमें मिक्स करते ही दूध हमारा गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा और इसको करीब ज़्यादा से ज़्यादा तीन मिनट तक ये आपको गर्म करना है। इससे दूध बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। और ये देखिए दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है और इस टाइम हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब लेंगे हम एक कटोरी, उसमें डालेंगे हम व्हिप्ड क्रीम। व्हिप्ड क्रीम भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, यदि नहीं है तो दूध गर्म होने के बाद ऊपर की जो मलाई आती है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसको अब हम बीट कर लेंगे। ध्यान रखना आपकी क्रीम बहुत ज़्यादा ठंडी होनी चाहिए। यदि दूध की भी क्रीम है तो उसको भी ठंडा होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो व्हिप्ड अच्छे से हो पाएगी। अब स्पैचुला की हेल्प से अच्छे से बीट कर लेंगे। यदि बीटर है तो बीटर की हेल्प से भी कर सकते हो, हैंड ब्लेंडर है तो उसकी हेल्प से भी कर सकते हो और स्पून की हेल्प से भी कर सकते हो। इसको बीट करने में 10 से 15 मिनट आराम से लग जाती है, तभी अच्छे से फूलती है। मैंने इसको अच्छे से बीट कर लिया है 10 मिनट तक और ये रेडी हो चुकी है व्हिप्ड क्रीम। अब जो हमने पेस्ट रेडी किया था आम का, उसमें ये मिक्स कर देंगे। सारी व्हिप्ड क्रीम मैं इसमें डाल लूँगी ग्राइंडिंग जार में। मैंने सारी इसमें डाल ली है। अब हम लेंगे इसमें वो वाला दूध जो हमने गर्म किया था कॉर्नफ्लावर डाल के। ये देखिए गाढ़ा भी दूध हो गया है और तब तक ये ठंडा भी हो गया है। ध्यान रखना ये बिल्कुल ठंडा होना चाहिए, बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए। यदि गर्म होगा तो व्हिप्ड क्रीम इसमें मेल्ट हो जाएगी और क्रीम ये जो हमने रेडी किया है ये आइसक्रीम वो अच्छे से नहीं बनेगी। मैंने सारी इसमें मिक्स कर ली है। इसको बंद करके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। करीब एक से दो मिनट तक ही टाइम लगता है इसको मिक्स करने में और ये मिक्स हो गया है। और देखिए देखने में कितना स्मूदी लग रहा है। देखिए कितना गाढ़ापन आ चुका है इसमें, बिल्कुल भी वो लूजनेस नहीं है कि कहीं से पानी हो या और कुछ हो। बहुत ही गाढ़ी यमी टेस्टी आइस बनकर रेडी होगी। अब मैंने इसको ओवरनाइट के लिए फ्रिज में रख लिया था। ओवरनाइट के बाद देखिए ये बिल्कुल ही टाइटली हो चुकी है, हमारी आइसक्रीम रेडी हो चुकी है। अब इसको हम सर्व कर लेंगे कटोरी में। आप जिसमें सर्व करना चाहें उसमें सर्व कर सकते हैं, प्लेट कटोरी जो भी आपके पास बर्तन हो। अब मैं एक कटोरी लूँगी कांच की और उसमें सर्व कर लूँगी। और ये देखिए कितनी स्मूथली ये आइसक्रीम बाहर निकल रही है। आपके पास जो आइसक्रीम निकालने वाला कंटेनर हो उससे भी निकाल सकते हो। मेरे पास यहाँ स्पून है तो मैं स्पून से इसको निकाल रही हूँ। ये आइसक्रीम खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, जितनी आपको ये वीडियो में दिखाई दे रही है उससे कहीं ज़्यादा यदि आप घर पर बनाएंगे और अपने हाथों से बनाएंगे तो उसकी तो बात ही अलग होगी। इस रेसिपी को आप घर पर ज़रूर ट्राई करना और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है। घर पर बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आती है। बच्चे क्या, गर्मियों में तो बूढ़े कोई भी हो आइसक्रीम को तो सभी को पसंद आती है और सभी मज़ेदार से खाते हैं।
और आप जो मार्केट में महंगे महंगे आइसक्रीम लाते हैं उससे तो कहीं ज़्यादा और कम बजट में घर पर ही आसानी से बना सकते हैं और बनाने में कोई भी झंझट नहीं है। और इससे पहले मैंने बहुत सारी वीडियो डाल रखी है आइसक्रीम की, तो आप वो ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। और ये देखिए मैंने इस कटोरी में सर्व कर ली है। अब इसके ऊपर से कुछ हम ड्राई फ्रूट डाल लेंगे। आपके पास ड्राई फ्रूट हो तो वो डाल सकते हैं, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। कोई आपके पास दबाव नहीं है कि आप वो डालें, आपके ऊपर है, डिपेंड है, वो टोटली ऑप्शनल है। इसके ऊपर से मैं काजू पिस्ता कुछ डाल लूँगी, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो डाल सकते हैं, वरना आप ऐसे भी खा सकते हैं और ऐसे सर्व कर सकते हैं घर पर कोई गेस्ट आए। और इस वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखना और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट में ज़रूर बताना आपको ये रेसिपी कैसी लगी।